Kahani Gareeb Ladki Ki Shadi के पिछले अध्याय में आपने देखा कि सपना अपने माता पिता के मरने के बाद शहर में अपने मामा मामी के पास आ जाती है। मामी के भाई चंदन के कहने पर रोशन नाम के एक अनजान व्यक्ति से मामी उसकी शादी करवा देती है। सपना के मामा भी उस वक्त कुछ नहीं बोल पाते। सपना का पति शादी के बाद उसे दूसरे शहर ले जाता है। पर क्या सपना की शादी एक सही इंसान के साथ होती है? क्या रोशन वास्तव में सपना को शादी के बाद सुखी रखेगा? क्या सपना शादी के बाद अपने दुखों से छुटकारा पाएगी या फिर कोई और दुख का पहाड़ टूटना उसकी किस्मत में बाकी था? कौन सी सच्चाई रोशन ने सपना के मामा मामी और सपना से छुपाई थी? शादी के बाद सपना की जिंदगी की आगे की कहानी आइए देखते हैं gareeb ladki ki shadi part 2 में।
नहीं कोठा, नहीं नहीं, मुझे जाना है, मुझे जाना है, मुझे जाने दो मौसी, मुझे यहाँ नहीं रहना। माँ बापू आप क्यों चले गए मुझे इस दुनिया में अकेला छोड़कर? सपना की मजबूरी बस उसी कोठे पर रहना होता है। वो उस वक्त कुछ भी नहीं कर सकती थी। रोशन उसे मुन्नी बाई के कोठे पर बेच गया था। रोशन सपना को मुन्नी बाई के कोठे पर छोड़कर सीधा सपना के मामा मामी के घर जाता है और वहां जाकर ढोंग करता है, नकली आंसू बहाता है और कहता है,
मामी जी, मामा जी, मैं सपना को दूसरे शहर ले जा रहा था। रास्ते में बस रुकी, मैं पानी लेने के लिए उतरा तो देखता हूँ कि सपना बस में ही नहीं है। मैंने उसे किसी लड़के के साथ दूसरे बस में भागते हुए देखा। वो जरूर किसी के साथ भाग गई है। उसका जरूर किसी के साथ कोई चक्कर था। उसके गांव का ही कोई लड़का होगा, शायद उसी के साथ भाग गई है। ऐसी गंदी लड़की के साथ आपने मेरी शादी करवाई जिसका किसी और के साथ चक्कर था। आप सबने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, अच्छा नहीं किया।
रोशन को ये सब बातें कहता देख चंदन भी देख रहा था। वो जानता था और बहुत अच्छे से जानता था कि ये सब रोशन की चाल है। वो जरूर सपना को किसी जगह बेच आया है। वो रोशन के पास जाता है और सपना को बेचे गए पैसों में से हिस्सा मांगता है। रोशन चंदन को उन पैसों में से थोड़ा सा हिस्सा दे देता है। दोनों हंसने लगते हैं।
उधर सपना कोठे पर मुन्नी बाई के द्वारा जुल्म सहती है। मुन्नी बाई कोठे पर आए लोगों के सामने उसका प्रदर्शन करती हैं। जो भी गुंडे, मवाली, गलत संगत के लोग आते हैं, वो सपना को गंदी नजरों से देखते हैं। सपना बहुत रोती है। मुन्नी बाई सपना को जबरदस्ती सबके सामने नाचने को कहती है। सपना मजबूरी में मुन्नी बाई की बातों को मानती है। वो वहां से भागना चाहती थी। वो उस कोठे में नहीं रहना चाहती थी। एक दिन कोठे पर जब मुन्नी बाई बैठी होती हैं, तब वहां दो लड़के आते हैं। उनमें से एक लड़का,
अरे चलना अंदर चल। अरे प्रीतम, ये तुम मुझे कहां ले आए हो? अरे कुछ नहीं होगा, चल चल। नमस्ते मुन्नी भाई, कैसी हो?
अरे आओ आओ प्रीतम, बड़े दिनों बाद आए। आज इस कोठे की तरफ कैसे तुम्हारे कदम मुड़ गए?
मुन्नी भाई, ये मेरा दोस्त है सूरज। कई दिनों से मैं सोच रहा था कि इसे भी दुनिया में क्या क्या खूबसूरत चीजें हैं दिखा दूं, तो सोचा सबसे बढ़िया आपका कोठा ही है, है? बेचारा छोटे शहर से आया है, तो वहां पर तो वहां पर ये जन्नत इसे देखने को नहीं मिलती।
ठीक है ठीक है, इससे पूछ ले कौन सा फूल पसंद है, वही गमले से तोड़ लेगा। हम्म।
मैं कुछ समझा नहीं मुन्नी बाई।
प्रीतम सूरज को मुन्नी बाई का इशारा समझाता है। सूरज बहुत ही सीधा साधा लड़का था। वो तो प्रीतम जैसे गलत लोगों की संगत में आ जाता है, इसीलिए उस कोठे पर आता है। उसे नहीं पता होता कि प्रीतम उसे कहाँ ले जा रहा है। उस वक्त तो वो मुन्नी बाई की कही बातों को मान लेता है और मुन्नी बाई वो आखिरी सभी लड़कियों को बुलाती हैं जिसमें सपना भी होती है। सूरज सभी लड़कियों को देखता है, पर सपना की आंखों में उदासी और निराशा देखकर सूरज थोड़ा सा विचलित हो जाता है। वो सोचता है कि ये लड़की इतनी दुखी क्यों है। बाकी लड़कियों के चेहरे पर तो शिकन नहीं थी, पर सपना को देखकर वो थोड़ा दुखी होता है। वो मुन्नी बाई को बोलता है कि उसे सपना के साथ ही कमरे में जाना है। सूरज सपना के साथ कमरे में चला जाता है। सपना कमरे में जाकर रोने लगती है। वो डर जाती है, सहम जाती है। सूरज उससे बोलता है,
अ, डरो नहीं, मैं तुम्हें कुछ नहीं कह रहा। ये तो मेरा दोस्त प्रीतम मुझे यहां ले आया। मैं यहां नहीं आने वाला था। अ, मैंने तुम्हारी आंखों में डर और आंसू देख लिए थे, इसलिए मैंने मुन्नी बाई को तुम्हारे साथ कमरे में आने के लिए कहा। मुझे पूरी बात बताओ, मैं तुम्हें सुन रहा हूं, आराम से बताओ।
सपना रोते हुए, बिलखते हुए सारी बात सूरज को बता देती है। उस वक्त सूरज उसे भगवान का रूप लग रहा होता है। सूरज सपना की सारी बातों को ध्यान से सुनता है।
वो उसे विश्वास दिलाता है कि सपना को वो सही सलामत उसके गांव पहुंचा देगा, पर सपना कहती है कि वो गांव जाकर क्या करेगी, किसके पास रहेगी। वो सूरज को बोलती है कि किसी भी तरह उसके मामा तक उसकी बात को पहुंचा दे। सूरज कहता है कि वो उसके मामा को सारी बात जरूर बताएगा। वो सपना को कहता है कि वो हिम्मत से काम ले, क्योंकि मुन्नी बाई के कब्जे से निकलने में अभी कुछ दिन लगेंगे। इसीलिए सूरज मुन्नी बाई के कोठे पर रोज आने लगा। वो मुन्नी बाई को पैसे देता और सपना के साथ समय बिताता। एक दिन वो सपना को बाहर ले जाने के लिए मुन्नी बाई से कहता है। मुन्नी बाई पैसों की लालची होती है, तो वो सपना को उसके साथ जाने की इजाजत दे देती है। सूरज सपना को लेकर सीधा पुलिस स्टेशन जाता है। सपना सारी बात पुलिस को बताती है। पुलिस उसे दिलासा देती है कि वो मुन्नी बाई के कोठे पर छापामारी करेगी और जितनी भी लड़कियां मजबूरी में पकड़कर लाई गई हैं उनको भी बचा लेंगे। सपना बहुत खुश होती है। उसकी वजह से आज बहुत सी बेकसूर लड़कियां कोठे के इस गलत धंधे से छुटकारा पा लेंगी और मुन्नी बाई को उसके किए की सजा मिलेगी। पुलिस सपना को वापस कोठे पर जाने के लिए कहती है। पुलिस दिलासा देती है कि वो थोड़ी देर में कोठे पर चुपचाप छापा मारेगी। सपना सूरज को कहती है कि वो उसके मामा को सारी बात बता दे, जिससे कि उसके मामा उसे मिल जाए। सूरज सपना को कहता है कि वो उसे कोठे पर छोड़ देगा, जिससे मुन्नी बाई को शक ना हो। उसके बाद वो उसके मामा के पास जाएगा। सपना सूरज के विनम्र और प्यारे स्वभाव को देखकर थोड़ी भावुक हो जाती है और उसे सूरज का उसकी मदद करना और उसको मुन्नी बाई के चंगुल से छुटकारा दिलाना, उसमें मदद करना, ये सब कहीं ना कहीं सूरज के लिए सपना के मन में प्यार जगा रहा था। और सूरज भी सपना से मन ही मन प्यार करने लगा था। अब सबसे जरूरी था मुन्नी बाई को उसके किए की सजा मिलना और सपना को सही सलामत उसके चंगुल से छुटकारा दिलाना। सूरज सपना के मामा के पास जाता है और सारी बात बताता है। सूरज की सारी बात सुनकर सपना के मामा की आंखों में आंसू छलक उठते हैं। वो अपनी पत्नी यानी कि सपना की मामी और उसके भाई चंदन को गुस्से में बोलता है।
चंदन, तुमने सपना की शादी एक दलाल से करवा दी। एक गरीब लड़की को शादी के लिए इस्तेमाल किया। पैसे कमाने थे तुम्हें, शर्म आनी चाहिए तुम्हें। और सबसे पहले सुजाता तुम, तुमने जबरदस्ती एक गरीब लड़की की शादी बिना सोचे समझे अनजान व्यक्ति से करवा दी।
मैं भी तो गुनाहगार हूं उस बच्ची का। मैं भी तुम्हारी बातों में आ गया। भगवान, सपना किस हाल में होगी? बेटा सूरज, मुझे अभी सपना के पास ले चलो।
इतनी देर में पुलिस मुन्नी बाई के कोठे पर पहुंच जाती है और सपना के साथ जितनी भी लड़कियां कैद थी उन्हें छुड़वा लेती है। मुन्नी बाई और रोशन को भी लड़कियों को बेचने, खरीदने और गलत काम करवाने के इल्जाम में पुलिस पकड़ ले जाती है। सपना के मामा और मामी भी सूरज के साथ वहां पहुंच जाते हैं। सपना मामा को देखकर रो पड़ती है। मामा सपना से माफी मांगता है, पर सपना कहती है कि शायद उसकी किस्मत में ये सब लिखा था। मामा जी, मामा जी, मामी जी, आप माफी मत मांगो। मेरे भाग्य में शायद ये बुरे दिन लिखे थे। इसमें आप दोनों का कोई दोष नहीं है।
सूरज बेटा, अगर मैं तुमसे कहूं कि तुम इस बच्ची के लिए भगवान का रूप बनकर आए हो तो यह झूठ नहीं होगा। आज सपना तुम्हारी वजह से ही सुरक्षित बच पाई है, नहीं तो मुन्नी बाई इसकी जिंदगी को तबाह कर देती। बेटा, भीख में तुमसे कुछ मांगो तो मना तो नहीं करोगे ना? इस बच्ची को अपना लो। यह गरीब लड़की मेरी बहन की अमानत है। मैं इसकी देखभाल नहीं कर पाया, तुम इसे अपनाकर शादी कर लो, नहीं तो रोशन जैसा भेड़िया दोबारा आ गया तो मैं अपनी बच्ची की रक्षा नहीं कर पाऊंगा। मेरी बुद्धि बाजुओं में इतनी ताकत नहीं बेटे। सपना बिटिया को अपना लो, इससे शादी कर लो बेटा।
सपना भी रोने लगती है। सूरज सपना की ओर देखता है और फिर मामा का हाथ पकड़ के कहता है।
मामा जी, आप मेरे आगे हाथ मत जोड़िए, आप बड़े हैं, मैं सपना से शादी करूंगा। सपना दिल की बहुत अच्छी है, मुझे सपना पसंद है, मैं इससे आज ही शादी करूंगा।
सपना खुशी के आंसू रो पड़ती है और अपने मामा और मामी के गले लगती है। सूरज और सपना की शादी हो जाती है। एक गरीब लड़की को अच्छा वर मिल जाता है। सूरज और सपना खुशी खुशी जीवन व्यतीत करने लगते हैं।